Question number 11, हमारे पास ये तीन हमारे पास फ्रैक्शंस हैं जो आपस में मल्टीप्लाई हो रही हैं। हम पहला काम ये करेंगे, जहां मुमकिन हो फैक्टराइज करेंगे। इसमें देखें हमारे पास x कॉमन आ गया, x क्यूब माइनस एट आ गया। नीचे वाले की मिड टर्म ब्रेक करनी है, plus six x minus x minus three, two x minus one, नीचे वाला x square plus two x plus four, x plus three, x common आ गया, एक्स माइनस टू। अब जो एक्स क्यूब माइनस एट है उसको हम a cube minus b cube वाली फॉर्म में लेके जाएंगे। एक्स क्यूब माइनस एट का मतलब ये है कि x whole cube minus two whole cube, तो x, x cube minus two cube. नीचे देखें टू एक्स कॉमन आ गया, x plus three minus one common आ गया, x plus three, two x minus one, x square plus two x plus four, x plus three over x, x minus two. चूंकि मल्टीप्लिकेशन हो रही है ये कैंसिल हो जाएगा। ऊपर फॉर्मूला अप्लाई करें, a minus b a square plus a b plus b square over x plus three two x minus one, two x minus one. तो हमने जहां तक मुमकिन हो हमने इसको फैक्टराइज करते जाना है ताकि हम उसको कंट्रोल कर सकें, कैलकुलेशन हमारे कंट्रोल में रहे। अब देखें जो लाइक टर्म्स हम कैंसिल कर दें, ये यहाँ कैंसिल हो जाएगा, ये इसके साथ कैंसिल हो जाएगा, x माइनस टू यहाँ कैंसिल हो रहा है, और जो चीज़ बच जाती है उसको लिख लें x square plus two x plus four, और नीचे क्या रह जाता है हमारे पास x square plus two x plus four, ये भी कैंसिल हो गया।
और हमारे पास जो फाइनल आंसर है वो वन रह गया। जब हमने इनको फैक्टराइज किया तो हमने देखा सारी टर्म जो हैं वो क्रॉस में कैंसिल हो रही हैं। हमारे पास अल्टीमेटली जो आंसर है वन आ गया।